नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए अब हम किसी कथन की जो हम उसकी वैधता देख रहे थे कि कैसे बताएँ कोई कथन की वैधता, उसमें एक है विरोधाभास द्वारा, कि हम विरोधाभास द्वारा कैसे पता लगा पाएँ दिया गया कथन सत्य है या नहीं है। मान लीजिए आपके लिए कोई कथन पी दिया गया है, है ना, यह आपके लिए कोई कथन दे दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि बताइए कि यह कथन सत्य है कि नहीं है। तो विरोधाभास द्वारा विधि में हम कैसे पता लगाते हैं, चलिए समझते हैं उसके बारे में। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए पी कथन हमें सत्य बताना है कि यह सत्य है नहीं, तो हम मानेंगे, इसमें क्या करा जाता है, माना पी सत्य नहीं है, यह जो हमें कथन दिया गया है वह सत्य नहीं है, या यूँ कहें कि यह पी नहीं जो हम कथन निकालेंगे वह सत्य है, है ना, क्योंकि अगर पी कथन सत्य नहीं है इसका मतलब नहीं पी जो होगा वह सत्य होगा। यह चीज हम मान लेंगे और इसको मानने के बाद हम इसको हल करेंगे और ऐसे निष्कर्ष पर पहुंचेंगे जहाँ पर हमारा जो हमने माना, हमारी जो मान्यता है, क्या माना हमने कि कथन पी सत्य नहीं है, इसका खंडन हो जाए, यानी कि हम झूठे साबित हो जाएँ। एक तरह से अगर हम कहें कि हमने जो माना आप लोगों ने वह चीज गलत मान ली है, इसका मतलब जो दिया गया है वह सत्य है।
है ना? तो इसका मतलब यही हुआ। तो कैसे करेंगे? हम सबसे पहले मान लेंगे कि जो दिया गया कथन है वह सत्य नहीं है। अगर वह सत्य नहीं है तो उसको मानकर हम उसको हल्के हल्के, जैसे हम गणित में कोई भी चीज को सिद्ध करते हैं उसकी तरह आगे बढ़ेंगे। फिर उसके बाद में हम ऐसे निष्कर्ष पर पहुंचेंगे जहां पर हमें जो हमने बात मानी है उसका कहीं ना कहीं विरोध हो रहा हो, इसीलिए इसका नाम विरोधाभास है, या खंडन हो रहा हो, हमें पता लग रहा हो कि हमने जो माना है शायद हमने वह गलत मान लिया है, है ना। तो इससे हमें क्या पता लग जाता है, हमने अगर गलत मान लिया है तो वह जो चीज है वह सत्य होगी, क्योंकि हमने क्या माना था, सत्य नहीं है, तो वह सत्य होगी। तो इस विधि से हम विरोधाभास द्वारा कैसे पता लगाएंगे कि कथन सत्य है या नहीं। चलिए अब हम इसका साथ ही साथ उदाहरण देख लेते हैं जिससे वह हमें अच्छे से समझ में आ जाए। उदाहरण है अंडर रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है। तो यह हमें कथन पी दिए दिया गया है। पी कथन क्या दिया गया है, अंडर रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है जो कि यह है। तो हमें क्या करना है, अगर विरोधाभास द्वारा इसे सिद्ध करना है तो हमें नहीं पी मानना पड़ेगा, जो क्या हो जाएगा अंडर रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या नहीं है, है ना, यही हमें मानना पड़ेगा और हम इस चीज को सत्य मान लेंगे, है ना, यही कुछ हमने सीखा है। तो नहीं पी यानी कि अंडर रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या नहीं है, तो इसका क्या मतलब हुआ, अगर अपरिमेय नहीं है तो अंडर रूट सेवन एक परिमेय संख्या हो जाएगी, है ना, यही तो मतलब हुआ, परिमेय संख्या है। क्योंकि ज्यादातर चीजों में हमें मतलब देखना है, है ना, कथन क्या कह रहा है उससे ज्यादा हमें उसके अर्थ पर ध्यान देना है। अब अंडर रूट सेवन एक परिमेय संख्या है, इसका मतलब क्या हुआ, ए और बी दो हमारे पास जो कि पूर्णांकों के समुच्चय से आ रहे होंगे, ऐसे का अस्तित्व होगा जिसके लिए ए बटे बी बराबर होगा अंडर रूट सेवन के, है ना। परिमेय संख्या को हम ए बटे बी से लिख देते हैं, है ना। तो अब अगर हम इसका दोनों तरफ वर्ग कर दें, है ना, तो क्या आएगा, ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर बराबर सात, यानी कि सात बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। और यहां पर जो ए और बी होते हैं, यहां एक मेन चीज यहां पे हमें यह भी लेनी है कि ए और बी ए और बी में कोई समापवर्तक नहीं है। समापवर्तक का मतलब हो गया उभयनिष्ठ गुणनखंड, कि इन दोनों में कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। अब उभयनिष्ठ गुणनखंड का क्या मतलब हो गया, चलिए इसको समझ लेते हैं। मान लीजिए तीन ए को डिवाइड करता है, यानी कि तीन को हम ए से भाग दे सकते हैं। इसी प्रकार तीन को अगर हम बी से भी भाग दे दें तो यह तीन क्या हो जाएगा, ए और बी का उभयनिष्ठ गुणनखंड कहलाएगा। तो यहाँ पर हमें यही लिया है, ए और बी में उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, नहीं लेने का हमारा मतलब यही है, क्योंकि यदि हम ए और बी में उभयनिष्ठ गुणनखंड ले लेंगे तो वहाँ से हम अंडर रूट सेवन प्राप्त नहीं कर पाएँगे, क्योंकि हम एक दूसरे को आपस में काट सकते हैं। तो इसीलिए हम ए और बी में कोई समापवर्तक नहीं है, ऐसे ए और बी यहाँ पर, ऐसे ए और बी का अस्तित्व हम यहाँ पर देख रहे हैं। अब देखिए यहाँ से हमें मिला था सात बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। तो एक बात बताइए, सात बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर से क्या मैं कह सकता हूं कि सात ए को विभाजित करता है? बताइए, क्या यह बात मैं यहां से कह सकता हूं? चलिए इस चीज को समझ लेते हैं। सात बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, या मैं लिखूं सात बी स्क्वायर बराबर ए इंटू ए, या मैं लिखूं बी स्क्वायर बराबर ए इंटू ए बटे सात, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सात को मैं यहां से भाग दे रहा हूं तो मुझे बी स्क्वायर मिल रहा है। इसका मतलब बी इंटू बी बराबर ए इंटू ए बटे सात। इसका मतलब सात से मैंने शायद ए को भाग दिया तो मुझे बी प्राप्त हो सकता है। जरूरी नहीं है यह बी ही प्राप्त हो। यहां पर समझाने का मतलब यह है कि यह जो सात है इस ए को विभाजित कर रहा है, क्योंकि हमें यहां कुछ ना कुछ मिल रहा है। और जब यहां कुछ ना कुछ मिल जाता है बराबर में, जब किसी चीज को किसी चीज से भाग देते हैं तो इसका मतलब वह चीज उसको विभाजित कर रही है। तो इसीलिए यह सात ए को विभाजित करता है। अगर सात ए को विभाजित करता है तो हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं ना कि ए बटे सात, यानी कि सात से हम ए को भाग दे देंगे, और अगर ये विभाजित कर रहा है इसके बराबर में कुछ आएगा, हमने मान लिया वह सी आ रहा है। यहाँ भी हमने यह चीज सिर्फ समझाने के लिए की है। यहाँ जो सेवन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर को मैंने समझाने के लिए यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया था, एग्जैक्ट we नहीं आएगा, कुछ भी आ सकता है। हमने मान लिया सी आया, जब हम ए को सात से भाग देते हैं तो सी आया। अच्छा, उदाहरण के लिए आप मान लीजिए जैसे कि आपके पास उनचास है, तो इसको आप सात से भाग देते हैं तो सात आता है है ना? बयालीस है, इसको सात से भाग देते हैं तो छह आता है। तो यह ए हो गया, यह तो सात है और यह सी हो गया। तो यह कुछ भी आ सकता है। तो ए बटे सात बराबर सी, या यूँ कहें ए बराबर सेवन इंटू सी, या यूँ कहें ए स्क्वायर बराबर उनचास सी स्क्वायर। अब आप देखिए, आपके पास ए स्क्वायर बराबर उनचास सी स्क्वायर आ गया और ए स्क्वायर बराबर सेवन बी स्क्वायर भी है है ना? यह भी और यह भी है, दो चीज़ें आ गई। तो यहाँ से क्या हो जाएगा? सेवन बी स्क्वायर बराबर उनचास सी स्क्वायर, है ना? क्योंकि ये ए स्क्वायर ए स्क्वायर तो बराबर है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा बी स्क्वायर बराबर सेवन सी स्क्वायर। अब देखिए, जिस प्रकार सेवन बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर था और हमने बोला था कि सात ए को विभाजित करता है, उसी प्रकार बी स्क्वायर बराबर सेवन सी स्क्वायर है। तो क्या मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि यह सात बी को विभाजित करता है? उसी तरीके से जैसे हमने सात ए को विभाजित करता है बोला था। अब देखिए, जब बी स्क्वायर बराबर सेवन सी स्क्वायर था तो हमें मिल जाएगा कि सात बी को विभाजित करता है। इसी प्रकार जब ए स्क्वायर बराबर सेवन बी स्क्वायर था तो हमें मिल गया कि सात ए को विभाजित करता है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि सात ए और बी दोनों को विभाजित करता है है ना? इसका मतलब क्या हो गया? सात उभयनिष्ठ गुणनखंड हो गया, है ना? अब वही चीज़ पहले जो बताई थी मैंने कि उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या होता है, जो हमने ऊपर समझी थी, है ना? तो सात उभयनिष्ठ गुणनखंड हो गया, तो इसका मतलब क्या हो गया? समापवर्तक हो गया सात। क्या हो गया? समापवर्तक। अब लेकिन हमने क्या लिया था कि ए और बी में कोई भी समापवर्तक ना हो, तो ये सात क्या है? ए और बी का समापवर्तक है। लेकिन हमने तो बोला था कि समापवर्तक ना हो, तो यहाँ पर हमारी किसी चीज़ बात का खंडन हो गया। किस बात का खंडन हुआ? कि हमने माना था कि ए और बी का कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं हो, यानी कि समापवर्तक नहीं हो। लेकिन जब हम आगे उसको हल करते हुए चले तो हमें एक समापवर्तक मिल गया, तो हमारी बात का खंडन हो गया। इसका मतलब जो हमने माना था वह शायद हमने गलत मान लिया होगा, तभी तो हम आके यहाँ पर खंडन हो गया हमारी बात का। लेकिन हमने माना क्या था? हमने माना था कि अंडर रूट सेवन एक परिमेय संख्या है, या यूँ कहें अंडर रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या नहीं है। तो यहाँ से हम गलत सिद्ध हो गए। इसका मतलब जो हमने माना वह बात गलत है। इसका मतलब हमें जो कथन दिया गया है वह सत्य है।